हेलो दोस्तों, welcome to our channel Learn with Revant. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Deputation क्या होता है, डेप्यूटेनिस्ट कौन होता है और जो कर्मचारी, जो अधिकारी Deputation पे जाता है उसके राइट्स या उसके अधिकार क्या होते हैं। आपने आमतौर पर सरकारी डिपार्टमेंट्स में या सरकारी कर्मचारियों द्वारा, सरकारी अधिकारियों द्वारा Deputation नाम का वर्ड सुन रखा होगा। तो Deputation कुछ भी नहीं है, जब भी किसी कर्मचारी या किसी अधिकारी का मूल संस्था से या जो उसकी पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या उसका जो पेरेंटल कार्डर है, परमानेंट कार्डर है, उसके अतिरिक्त यदि उसका कहीं ट्रांसफ़र होता है तो उसे आप Deputation कहते हैं। नॉर्मल ट्रांसफ़र में किसी भी कर्मचारी का जो ट्रांसफ़र होता है वह एक जगह से अन्य जगह किया जाता है या उसका जो मूल काम है उसका ट्रांसफ़र नहीं होता है, उसी के बीच उसका ट्रांसफ़र किया जाता है। जैसे कि यदि कोई पुलिस ऑफिसर है, यदि किसी पुलिस ऑफिसर जैसे एसपी रैंक का या डीआईजी रैंक का है और वो यदि किसी ज़िले के अंदर या किसी संभाग के अंदर पोस्टेड है और वो वहाँ पे एसएसपी है, एसपी है या डीआईजी है, तो वो अपने पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है। लेकिन जैसे ही वह Deputation पे कहीं अन्य जगह जाता है, यानी ज़िले या संभाग को छोड़ के, यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस में चला गया या फिर नेशनल पुलिस एकेडमी में चला गया, तो उस केस के अंदर ये Deputation कंसिडर किया जाएगा। वैसे यदि कोई डिस्ट्रिक्ट जज है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज है, उसका काम कोर्ट के अंदर न्याय देना है या फिर एज अ जज काम करना है, लेकिन यदि उसका ट्रांसफ़र किसी जुडिशियल अकेडमी में हो जाता है तो इसे आप Deputation कहेंगे या Deputation कंसिडर करेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने state of Punjab versus Inder Singh के केस में Deputation को कहा हुआ है यदि किसी भी कर्मचारी का ट्रांसफ़र मूल संस्था से, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन से आउटसाइड द पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है या आउटसाइड द परमानेंट कार्डर होता है तो इसे Deputation कहा जाता है। डेप्यूटेनिस्ट वो व्यक्ति है जो Deputation पे गया हुआ है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको डेपुटेशंस के जो राइट हैं वो भी बताऊंगा। सबसे पहले जो भी डेप्यूटेनिस्ट हैं उसको उसकी कंसेंट के बिना, उसकी सहमति के बिना उसका ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। या तो वो खुद की चॉइस पे Deputation पे जा सकता है, अन्यथा यदि पब्लिक इंटरेस्ट में या लोक हित में उसका ट्रांसफ़र किसी अन्य विभाग में या Deputation किया जाता है तो उसकी कंसेंट लेनी, उसकी सहमति लेनी आवश्यक है। दूसरी बात, डेप्यूटेनिस्ट का जब भी ट्रांसफ़र होता है तो सेम ग्रेड पे, सेम बेसिक पे पे होता है, यानी उसका कोई भी रिडक्शन इन ग्रेड पे नहीं हो सकता, उसको सेम ग्रेड पे वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाएगा। और यहाँ यदि वहाँ पे सेम ग्रेड की रैंक खाली नहीं है तो उसे वहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। थर्ड थिंग इज दैट कि यदि डेप्यूटेनिस्ट को अपने मूल डिपार्टमेंट में परमानेंट जो कार्डर है वहाँ पे बेसिक एम्यूनिटीज़ जो भी मिलती थी, गाड़ी, घर, बंगला, अलाउंसेस, वो सेम के सेम जो अलाउंसेस या फैसिलिटीज़ हैं वो Deputation के दौरान भी दी जाएगी। ये भी उसका एक मैटर ऑफ राइट है। Fourth and important thing is that कि जो भी कर्मचारी अधिकारी Deputation पे कहीं अन्य जगह गया है तो उसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो सीनियरिटी चल रही है या जो पेरेंट काडर है वहाँ पे जो भी सीनियरिटी है उसकी वो वहीं पे रहेगा, यथावत रहेगा। और जैसे जैसे उसके साथियों के ट्रांसफ़र होंगे तो उसी के भी ट्रांसफ़र होते जाएंगे, भले से वो किसी अन्य डिपार्टमेंट में काम कर रहा है। जैसे ही पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन के कर्मचारियों का ट्रांसफ़र होता है, एम मिलती है, इंक्रीमेंट्स मिलते हैं, तो उसको भी सेम बेनिफिट्स वहाँ पे दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.